Hello guys, welcome back to another video. तो गाइस इस वीडियो में हम लोग एक मल्टीबैगर Pharmaceutical कंपनी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। ये जो कंपनी है ऑलमोस्ट आप लोगों को साढ़े तीन सौ परसेंट के आसपास के रिटर्न देके जा रही है। टोटली प्रॉफिटेबल कंपनी है और हम अब जैसे छोटे मोटे रिटेलर्स की जो होल्डिंग है वो पंद्रह परसेंट के आसपास निकल के आ रही है। तो गाइस हम लोग इस वीडियो में तीन पॉइंट्स कवर करने वाले हैं। First point is fundamental analysis. यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि कंपनी कौन सी है एंड कंपनी फंडामेंटली कैसी है for short term trading and long term investment. Second point is volume analysis. Volume को एनालाइज करके हम लोग फ्यूचर ट्रेंड के बारे में अंदाज़ा लगाने की कोशिश करेंगे। And the third point is technical analysis. यहाँ पे हम लोग स्विंग ट्रेडिंग लेवल्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो गाइस बिना टाइम वेस्ट के पहली पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि कंपनी कौन सी है एंड कंपनी फंडामेंटली कैसी है। तो गाइज़ यहाँ पे आप लोग कंपनी का नेम देख सकते हो, decipher labs लिमिटेड। कंपनी जो है वो फार्मास्यूटिकल फार्मास्यूटिकल ड्रग्स मैन्युफैक्चर करती है, मतलब मेडिसिन मैन्युफैक्चर करती है। देखो कंपनी की अगर प्रोडक्ट्स मतलब कौन सी कौन सी मेडिसिन मैन्युफैक्चर करती है, कौन कौन सी बिगेस्ट क्लाइंट है कंपनी की, वेबसाइट में जाके जान सकते हो अगर वो सब जानना है तो। कंपनी सिर्फ और सिर्फ बीएसई में लिस्टेड है। मार्केट कैप 122 करोड़ के आसपास का है। स्टॉक की पीई जो है वो लिटिल हाई है, 39.9, ऑलमोस्ट 40 की पीई है। R O C twelve point three and return on equity ten point seven percent. Last six month की जो रिटर्न है वो टू फिफ्टी थ्री परसेंट है एंड लास्ट थ्री इयर्स की जो सेल्स ग्रोथ है वो लगभग दो सौ अस्सी परसेंट के आसपास है। बुक वैल्यू से काफ़ी हाई में ट्रेड कर रही है एंड अगर एक साल के बारे में डिस्कस करें तो लगभग साढ़े तीन सौ परसेंट के आसपास के रिटर्न देखे जा रही है। फेस वैल्यू दस रुपये की है एंड डिविडेंड नहीं देती और प्रमोटर्स की होल्डिंग प्लेज नहीं हो रखा है। प्रोज एंड कॉन्स के बारे में डिस्कस करें तो company is expected to give good quarter and debtor days improve हुई है। कॉन्स में डिस्कस करें, कंपनी जो है बुक वैल्यू से काफ़ी ऊपर ट्रेड कर रही है, प्रॉफिट तो शो कर रही है कंपनी लेकिन डिविडेंड नहीं पे कर रही है। लास्ट थ्री इयर्स की जो रिटर्न ऑन इक्विटी है वो twelve point six five percent है। देखो हाँ ये सही है, मतलब ट्वेल्व पॉइंट सिक्स फाइव पॉजिटिव में है लेकिन काफ़ी कम है अगर तीन साल के हिसाब से देखा जाए। अगर एक साल के हिसाब से देखा जाए ट्वेल्व पॉइंट सिक्स फाइव तो काफ़ी सही है, लेकिन अगर तीन साल के कंपेरिजन में देखा जाए तो काफ़ी कम है। लेकिन एक बात सही है कि तीन सालों में आप लोगों को एटलीस्ट लॉस नहीं दे लॉस नहीं करवा रही है कंपनी और लास्ट थ्री इयर्स में प्रमोटर्स की होल्डिंग लगभग बारह परसेंट के आसपास डिक्रीज हुई है। क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में डिस्कस करें तो गाइज यहाँ पे आप लोग देख सकते हो टोटली प्रॉफिटेबल कंपनी है और लास्ट सितंबर के क्वार्टर में कंपनी ने लगभग डेढ़ करोड़ के आसपास का प्रॉफिट दिया था, जो जो कि अपने आप में एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग प्रॉफिट है, देख सकते हो आप लोग। तो गाइज यहाँ पे देख सकते हो। तो गाइज देखो ट्वेंटी ट्वेंटी वन की एंटायर फाइनेंशियल ईयर में सिर्फ एक करोड़ चालीस लाख का प्रॉफिट दिया था और सितंबर के क्वार्टर में, अकेले सितंबर के क्वार्टर में कंपनी ने लगभग डेढ़ करोड़ के आसपास का प्रॉफिट दिया था, जो कि मतलब बहुत ही सही है कंपनी के लिए एंड स्टॉक के लिए। तो करंट टीटीएम में कंपनी इससे भी ज़्यादा, देखो अभी सिर्फ दो क्वार्टर्स हुए हैं, इसमें और भी दो क्वार्टर्स के रिजल्ट ऐड होने वाला है बिफोर ट्वेंटी ट्वेंटी टू की फाइनेंशियल ईयर की फाइनल रिजल्ट। तो देख सकते हो आप लोग दो क्वार्टर में इससे ज़्यादा की प्रॉफिट दे रही है। बैलेंस शीट कंपनी के पास डेट, देखो बोरोइंग्स डिक्रीज हुआ है, रिजर्व इंक्रीज हुआ है, जो कि एक सही बात है, लेकिन अगर फिर भी देखा जाए तो कंपनी के पास अनकंट्रोल्ड डेप्ट है, रिजर्व से काफ़ी ज़्यादा है कंपनी की डेप्ट। उसके बाद अगर डिस्कस करें शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में, देखो गाइस कैश फ्लो के बारे में डिस्कस इसीलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ये 2021 की फाइनेंशियल ईयर की है। अभी हो सकता है पॉजिटिव में हो, हो सकता है ना हो, कोई तो कुछ कह नहीं सकते, इसलिए मैंने डिस्कस नहीं किया क्योंकि कोई भी अपडेटेड डेटा अवेलेबल नहीं है। मार्च का देख के क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे देख सकते हो। अगर तीन साल की एंटायर कोर्स में देखा जाए तो 58 से 45.94 जो कि ऊपर लिखा हुआ था, और ये जो है वो दिसंबर 2019 से टोटली कांस्टेंट है प्रमोटर्स की होल्डिंग। पब्लिक में डिस्कस करते हैं तो गाइस काफ़ी सारे बड़े रिटेलर्स की होल्डिंग है और मतलब देखो 10 परसेंट के आसपास 5 परसेंट प्लस होल्डिंग है काफ़ी सारे बड़े रिटेलर्स की। अगर ये सब कुछ कैलकुलेट करते हो तो हम आप जैसे छोटे मोटे रिटेलर्स की जो होल्डिंग है वो, sorry for that guys, sorry for the notification sound, 16.11% के आसपास निकल के आ रही है हम आप जैसे छोटे मोटे रिटेलर्स की होल्डिंग। तो गाइज अभी एक्चुअली डिस्कस करते हैं कि कंपनी कैसी रहने वाली है फॉर शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग। अगर शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के बारे में पूछ रहे हो तो काफ़ी सही कंपनी है, आप लोग आराम से जा सकते हो। एंड लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के प्लान कर रहे हो तो, तो भी काफ़ी सही कंपनी है आप लोगों के लिए, प्रॉफिटेबल कंपनी है, प्रॉफिट की जो ग्राफ है वो भी बहुत ही सही इंक्रीज हो रही है और कंपनी की जो सेल्स है वो भी काफ़ी सही है, तो आप लोग आराम से बाई करके चल सकते हो फॉर लॉन्ग टर्म। अभी हम लोग बढ़ते हैं दूसरी पॉइंट की तरफ और देखते हैं कि आज कंपनी में क्या हुआ है। तो गाइस सिर्फ और सिर्फ बीएसई में लिस्टेड स्टॉक था, तो हम लोग आ चुके हैं बीएसई के वेबसाइट में और देखते हैं कि कंपनी यहाँ पे पहले ही दिखाया था कि कंपनी जो है बीएसई के ग्रुप एक्स में लिस्टेड है, तो ऑब्वियस सी बात है इसमें इंट्राडे ट्रेड्स अलाउड है। देख लेते हैं कितने क्वांटिटी में ट्रेड हुआ है, तो forty thousand one fifty three जो है क्वांटिटी ट्रेड हुआ है, जिसमें से forty thousand one fifty two सिर्फ और सिर्फ एक क्वांटिटी यूज हुआ है फॉर इंट्राडे ट्रेड्स ओनली, देख सकते हो आप लोग। तो गाइस अभी हम लोग बढ़ते हैं तीसरे पॉइंट की तरफ कि कहाँ पे आप लोग बाय करके चल सकते हो, बेसिकली क्या रहेगी इसके स्विंग ट्रेडिंग के लेवल्स, उसके बारे में डिस्कस करने के लिए देखते हैं चार्ट। तो गाइज यहाँ पे आप लोग देख सकते हो बीएसई की डेली चार्ट खुली हुई है और कंपनी की अगर नेम देखा जाए तो decipher labs लिमिटेड की डेली चार्ट खुली हुई है। बीएसई की 5% कंपनी अब थी, अपर सर्किट में कंपनी क्लोज हुई है। तो गाइज यहाँ पे मैं आप लोगों को कंपनी की आरएसआई चेक करा देता हूँ। कंपनी की जो आरएसआई है वो ऑलरेडी ओवरबॉट जोन में, मतलब सिवियरली ओवरबॉट जोन में चली गई है। कंपनी की जो आरएसआई है वो 90 क्रॉस कर चुकी है। तो इसके आगे की जो टारगेट है वो एंटायरली ऑपरेटर्स के ऊपर डिपेंड करती है कि वो लोग कहाँ तक ये कंपनी को पंप करेगी, ठीक है। इसके आगे कोई भी रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट काम नहीं करेगी, इसीलिए मैंने आप लोगों को मतलब इसीलिए कोई भी यहाँ पे रेजिस्टेंस आप लोग बोल सकते हो या तो फिर कोई भी इंपॉर्टेंट स्विंग ट्रेडिंग के लेवल्स मैंने ड्रॉ नहीं किया है, क्योंकि ये इंटायरली ऑपरेटर्स के ऊपर है, ऑलरेडी ओवरबॉट जोन में चली गई है। कब तक जाएगी, कहाँ तक जाएगी, ये इंटायरली ऑपरेटर्स के ऊपर डिपेंड करती है कहाँ तक वो लोग पंप करेगी। तो एक्चुअली बाय करते हैं कि एक्चुअली बात करते हैं कि क्या, क्या अभी आप लोगों को बाई करना चाहिए या नहीं। तो गाइस देखो बिग नो, अभी बिल्कुल भी मत बाई करो। कहाँ से हो सकता है कि जब आपने इंटर करने की कोशिश किया तब भी ये कंपनी जो है नीचे गिर गई, मतलब हो सकता है कि कल अपने बाय करने के लिए ऑर्डर डाला और कल ही कंपनी नीचे गिर गई, तो कुछ कह नहीं सकते। अगर R S I buying zone पे होती तो भी एक चांस ले सकता था, ले लिया जा सकता था, लिया जा सकता था, लेकिन गाइस अभी तो बिल्कुल भी नहीं, अभी बिल्कुल भी नहीं, अभी रिस्क भी मत लेना, मतलब बेवकूफ़ी हो जाएगी अभी। क्योंकि देखो अगर अभी तो आप लोग बाई करते हो और दो तीन दिन बाद देखो फर्स्ट ऑफ ऑल नहीं मिलेगी आप लोगों को, सेकेंड ऑफ ऑल बेवकूफ़ी होगी, छोड़ दो, मतलब दो तीन दिन के बाद तो छोड़ ही दो। खैर देखो ठीक है, वो भी पॉइंट मैं आप लोग को बताता हूँ। मान लो कि कल आप लोग को मिल गई कंपनी, ठीक है, और आप लोग डिलीवरी ट्रेड लोगे, ऑब्वियस सी बात है। तो अगर आप लोग डिलीवरी ट्रेड लेते हो तो एट ये सबको पता है कि दो से तीन दिन से पहले, मतलब दो दिन से पहले कंपनी की जो मतलब वो जो शेयर आप लोगों ने बाय किया है वो क्रेडिट नहीं होती है, तो दो दिन से पहले आप लोग सेल नहीं कर पाओगे कंपनी को, जब तक वो स्टॉक जो है आपकी डेबिट सॉरी डेबिट नहीं डीमैट अकाउंट में क्रेडिट नहीं हो जाती है, तब तक आप लोग उस स्टॉक को सेल नहीं कर पाओगे। और मान लो कि एक दिन ऊपर गया, दूसरे दिन जब भी आप लोग को लगे कंपनी में प्रॉफिट बुकिंग चालू हो गई है, तब तक आप लोग की जो शेयर है वो अपने डेबिट सॉरी फिर से डेबिट बोल रहा हूँ, डीमैट अकाउंट में क्रेडिट नहीं हुई है, तो आप लोग सेल नहीं कर पाओगे। और आप माने आप मतलब अपने आंखों से अपनी बर्बादी देखोगे, क्योंकि ये इतना ऊपर गया है, लगभग पच्चीस के लेवल से ऊपर गया है, तो जब लोअर सर्किट लगेगी कहाँ पे आके रुकेगी किसी को नहीं पता है, तो बेकार में चांस मत लो। अगर ट्रेड लेना है तो जब भी ये कंपनी जो है वो नीचे गिरेगी तब आप लोग बाय करके चल सकते हो। और जो लोग लॉन्ग टर्म के बारे में सोच रहे हैं उन लोगों के लिए भी सेम है गाइस। देखो अभी बाय मत करो, नीचे की लेवल पे गिरने तो ये ज़रूर कूल डाउन होगी कंपनी, तो आप लोग डेफिनेटली बाय करके चल सकते हो फॉर लॉन्ग टर्म। तो guys that's it for this video, अगले वीडियो में मिलते हैं गाइस, थैंक्स फॉर वॉचिंग। और गाइस अगर आप लोगों के मन में कोई भी डाउट या क्वेरी रहती है स्टॉक मार्केट या किसी भी स्टॉक से रिलेटेड, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो, या तो फिर मेरे Instagram का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाके वहाँ पर ही मुझे डीएम कर सकते हो for an one on one conversation. Thanks again for watching guys, bye guys and stay safe.